स्वागत है फ्रेंड्स आप सभी का इम टेक्नो चैनल में और आज DRDO के अकोडिंग यानि कि जो DRDO को कलपर सों एक्जाम होने वाला है उसके अकोडिंग मैंने जनरल साइंस और जीके के कुछ मोस्ट इंपोर्टेंट 25 कोईशनों का एक सेट तयार किया है मैं आज रिलीज करने वाला हूँ लेकिन उसे रिलीज करने से पहले दोस्तों मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए का सिद्धानत है तो उसमें correct answer option A है Second question अभरेंट अमीनोमीटर क्या मापने के काम में आता है तो अमीनोमीटर जो होता है फ्रेंट वो पवन का वेग मापता है तो उसमें correct answer option C हो जाएगा कि अमीनोमीटर पवन के वेग को मापने के लिए कि यूज किया जाता है Third question अभरेंट से प्रकास वर्स किसका मातरक होता है प्रकास वर्स की यूणिट पूछी गए फ्रेंट तो उसमें प्रकास वर्स की यूणिट जो होती है दूरी होती है यानि कि distance तो उसमें correct answer option A हो जाएगा तो हीरे में जो चमक होती है फ्रेंट से होती है प्रकास का अंतरीक प्रावरतन के कारण यानि कि internal reflection of light के कारण ही हीरे में चमक होती है तो उसमें correct answer option B हो जाएगा Next question अभरेंट ने में लिखित में से सूर्य के किस भाग को मानव द्वारा देखा जा सकता है यानि कि इसमें पूछा गया है कि मनुष्य द्वारा सूर्य के किस भाग को देखा जाता है तो photosphere जो हता है friends photosphere उसको मानव देख सकता है मनुष्य देख सकता है तो उसमें correct answer option A हो जाएगा next question friend ने में से कौन सी अधातू विद्दूत का सुचालक है तो अधातू विद्दूत का सुचालक पूछा गया friends तो इसमें जो graphite है वो अधातू विद्दूत का सुचालक है तो इसमें correct answer option A हो जाएगा next question है friends सिर्का वो अचार में कौन सा अमल होता है तो सिर्का और अचार में friends SAT कमल होता है SAT कमल ही सिर्का और अचार में होता है और नारंगी में friends साट्रीक साट्रीक जो अमल होता है वो नारंगी में पाया जाता है ध्यान रखना friends यह confusion वाला question है क्योंकि सिर्का और अचार में SAT कमल होता है और नारंगी में SAT कमल होता है तो इसमें correct answer option D हो जाएगा acetic, Amel नेक्स्ट क्वेसियन ए फ्रेंड गवाईटर रोग लुग किस खनीज तोत्व से संबंदित तो गवाईटर रोग फ्रेंड आयोडर खनीज तोत्व से संबंदित है तो इसमें correct answer option C हो जाएगा next question है friend calcium carbonite के crystal क्या कहलाता है चोटे चोटे crystal होते है वो किस नाम से जाने जाते है तो वो friends जाने जाते है systolith के नाम से यानि किसमे correct answer option A हो जाएगा systolith next question है friends हाली में बेग्यानिकों ने ब्रमाण में सबसे चमकिली आखाज गंगा की खोच की है उसे क्या नाम दिया गया है तो अब चमकिली आकाज जो ब्रमान में चमकिली आकाज गंगा की खोज किया उसका नाम रखा गया रोनाल्डो C.R. 7 तो इसमें correct answer option C हो जाएगा Next question निमने लिखित मैंसे सबसे भारी दातू कौन सी है तो सबसे भारी दातू पूछी गया तो सबसे भारी दातू जो होती है वो कोस्मियम होती है तो इसमें correct answer option D हो जाएगा कोस्मियम ही सबसे भारी दातू होती है Next question सोने के आबुसन बनाते समय उसमें कौन सी दातू मिलाई जाती है तो जब भी सोने का आपूशन बनाया जाता फ्रेंड्स, तो उसमें copper यानी कि tamba मिलाया जाता, tamba का मिसरन किया जाता, तो उसमें correct answer option A हो जाएगा तामभा नेक्स्ट क्रांटी फ्रेंड लाल क्रांटी किस से संबंदित है तो लाल क्रांटी फ्रेंड्स मांस उत्पादन से संबंदित है और एक पूछ लेता कभी-कभी कि स्वेट क्रांटी किस से संबंदित है तो स्वेट क्रांटी मत्स्य उत्पादन से संबंदित होती है तो उसमा आगे फ्रेंड जीके से संबंदित question है फर्स्ट question है फ्रेंड पुछा गया है विश्व प्रेटन दिवस हर साल किस दिन पर मनाया जाता तो विश्व प्रेटन दिवस 27 सितंबर को मनाया जाता फ्रेंड तो इसमें correct answer option A हो जाएगा 27 सितंबर को next question है फ्रेंड किस राज्य की सरकार ने हाली में CM और मंत्रियों को अपनी salary से income tax भरने का निर्ने लिया तो CM और मंत्रियों से अपनी salary का income tax भरने का निर्ने फ्रेंड यूपी सरकार यानि की उतरपर दे सरकार ने लिया तो इसमें correct answer option D हो जाएगा next question है फ्रेंड अगनी IV मिसन के सपलता के पीछे DR डियों का पक्षे पातर विग्यानी कौन है तो वो फ्रेंड से है टेक्सी थॉमस टेक्सी थॉमस ने ही DR डियों के अगनी IV मिसन के सपलता पुरोग प्रिशे पातर किया था तो इसमें correct answer option B हो जाया अक्टूबर 2008 में ही शुरूने चंदियान फर्स्ट की लॉंचिंग की थी next question है फ्रेंड हाली में 25 अगस 2019 को किस पुस्तक का लोकापन हुआ था तो 25 अगस 2019 को फ्रेंड डाइरी ओफ मेनू गांधी का लोकापन हुआ था तो इसमें correct answer option B हो जाएगा next question है फ्रेंड हाली में PM मोदी ने स्वचता ही सेवा 2019 अभियान का सुबारंब किया है यह किस विसे के अंतरगत आता है तो यह फ्रेंड से प्लास्टिक अपसिस्ट परबंदन के अंतरगत आता है यानि कि स्वचता है जो सेवा 2019 अभियान सुबारंब हुआ था वो प्लास्टिक अपसिस्ट परबंदन के अंतरगत आता तो उसमें correct answer option B हो जाएगा next question है friends किस भारतिया को हाली में IAAF के veteran pin abort के नाम से सम्मानित किया गया तो PT USA को friends IAAF के veteran pin abort से सम्मानित किया गया था तो उसमें correct answer option D हो जाएगा PT USA को next question है friends पूछा गया है निमन में से कौन सम्मानित है तो उसमें correct answer option A है friends आंदर परदेश की राज़ा बासा जो है वो है तेलगू तो उसमें correct answer option A हो जाएगा next question है friends भारत के किस निशाने बाज ने लंदन उलंपिक खेलो में 2012 में रज़त पदक प्राप्त किया है तो बिजे कुमार ने friends लंदन में उलंपिक खेलो 2012 में रज़त पदक प्राप्त किया था तो उसमें correct answer option A हो जाएगा बिजे कुमार ने next question है friends कौन भारती है हाली में global goalkeeper अबोर्ट से सम्मानित किया गया है तो global goalkeeper अबोर्ट से friends नरेंदर मोदी जी को सम्मानित किया गया है तो इसमें correct answer option C हो जागा नरेंदर मोदी जी थैंक्यू दोस्तों वीडियो को अंतक देखने के लिए अगर आपको किसी question में कोई doubt लगे तो मुझे comment करके जरूर बताना और अगर आपने अभी तक चैनल सस्क्राइब नहीं किया तो चैनल को सस्क्राइब कर लीजिए और सामने बेल आइकन जरूर दबा लीजिए ताकि मेरी आने वाली नेस्ट वीडियो की update यानि की notification आपको सबसे पहले मिल सके